हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। तो आज हम एक है, ये लेटेस्ट है question paper है फार्मासिस्ट एग्ज़ाम का। तो जैसे मैंने वो वीएमसी का करा था ना, वडोदरा म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का, इस टाइप से गुजरात का म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का है ये question paper, ठीक है। तो इसमें टोटल जो फार्मा एग्जाम, फार्मा जो फार्मेसी के क्वेश्चंस हैं वो टोटल 80 क्वेश्चंस हैं। तो इसमें से आज हम 80 में से 40 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। ओके, तो इनको थोड़ा बहुत एक्सप्लेन भी करेंगे, एक्सप्लेन के एक्सप्लेनेशन के साथ हम इनको डिस्कस करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं हम क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन है, what percentage of volatile oil coriander seed must contain. तो कोरिएंडर सीड सीड्स जो होते हैं कोरिएंडर के, उनमें जो वोलेटाइल ऑयल का परसेंटेज पूछा है। देखिए कोरिएंडर का सोर्स क्या होता है, कोरिएंड्रम सैटाइवम सोर्स होता है, और इसकी कोरिएंडर की फैमिली होती है अम्बेलीफेरी। ओके, तो अपने से क्या पूछा है, वोलेटाइल ऑयल जो होता है कितना परसेंटेज होता है, तो इसमें पॉइंट थ्री से वन परसेंटेज तक वोलेटाइल ऑयल प्रेजेंट होता है कोरिएंडर के अंदर। ओके, तो आपके ऑप्शंस देखिए अब आप, 1.75%, 1.550%, 1.25 या 1%। तो हमारा ऑप्शन डी बिल्कुल एग्जैक्ट बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ओके, तो ये कोरिएंडर का है, किसमें वोलेटाइल कितना होता है, तो और जो कोरिएंडर है इसके अंदर ना मेन जो कॉन्स्टिट्यूएंट है वो डी लिनालूल होता है। ये भी आपसे पूछ सकते हैं, डी लिनालूल जो है मेन जो इसका कॉन्स्टिट्यूएंट होता है, मेन वोलेटाइल ऑयल होता है डी लिनालूल, कितना 90% तक होता है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टू, क्वेश्चन है lanolin is related to which of the following chemical constituent group. तो लैनोलिन जो होता है, ये जो हाइड्रस वूल फैट को आप लैनोलिन बोलते हैं ना, हाइड्रस वूल फैट को क्या बोलते हैं, लैनोलिन बोलते हैं। तो लैनोलिन जो होता है इसकी हाइड्रस वूल फैट इसका सोर्स होता है, ओविज, एरीज और बोविडीज की फैमिली होती है, एब्जॉर्बेबल ऑइंटमेंट बेस होता है ये। तो जो इसमें कौन सा केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होता है ये आपको बताना है, तो ये लिपिड्स में आता है ना, तो आपका ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, लिपिड्स। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, क्वेश्चन है volatile oil obtained from ajwain fruit is rich in. तो अजवाइन फ्रूट में जो वोलेटाइल ऑयल है उसका मतलब केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट जैसे थाइमोल है, चार ऑप्शंस में थाइमोल ही है, तो थाइमोल है इसके अंदर कितना परसेंटेज थाइमोल है ये आपसे पूछा हुआ है। देखिए तो अजवाइन जो है इसका सोर्स क्या होता है, इसका होता है ट्राइकाइस्पर्मम, ट्राइकाइस्पर्मम कोप्टिकम इसका सोर्स होता है, और ये भी अम्बेलीफेरी की फैमिली होती है। ओके, तो इसमें है ना टू दो से चार परसेंट तक इसमें वोलेटाइल ऑयल प्रेजेंट होता है अजवाइन के अंदर। तो इसमें जो थाइमोल होता है ये कितना परसेंटेज होता है, ये थर्टी से सिक्स, थर्टी फाइव से थर्टी फाइव हमारे ऑप्शन में है, थर्टी फाइव से सिक्सटी परसेंटेज तक थाइमोल होता है। ठीक है, तो ये मतलब कुछ ज़्यादा ही डीप में पूछा हुआ है, क्योंकि इतना सारे केमिकल कॉन्स्टेंट कितने कितने परसेंट है, इतना तो सारे ड्रग्स के याद नहीं रहते हमें। तो देखिए, तो इसमें थाइमोल हमारा ऑप्शन ए सही रहना था, थाइमोल 35 टू 60 परसेंट। और इसमें पी साइमिन भी होता है, पी साइमिन जो होता है वो 50 से 55 परसेंट तक होता है होता है। एक होता है टर्पिनिन, जो टर्पिनिन जो होता है वो 30 से 35 परसेंट तक होता है, ठीक है। तो हमारा थाइमोल हो गया 35 टू 60 परसेंट हो गया। ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री। अब क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, best varieties of fennel contain dash of volatile oil. तो फैनल जो है इसमें कितना वोलेटाइल ऑयल होता है, फैनल का सोर्स आपको पता ही है, फोनिकुलम वल्गेर अम्बेलीफेरी फैमिली होती है। इसमें रोजेट जो कैल्शियम ऑक्सलेट के क्रिस्टल्स प्रेजेंट होते हैं फैनल के अंदर, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है आपको, ठीक है। और केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है इसके जो फैनकोन होता है, एनिथोल, कई बार इनके ऊपर क्वेश्चन आता है फैनकोन और एनिथोल, ठीक है। फैनकोन जो होता है ये एक कीटोन होता है और ये पंजेंट होता है, और एनिथोल जो होता है ये स्वीट होता है और ये फिनोलिक ईथर होता है। तो ऐसे पूछ लेते हैं कि फैनल का कौन सा केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है जो पंजेंट है, तो फैनकोन आपको याद रखना होता है, ओके। कुछ बात हो गई फैनल के बारे में। और इसमें जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है ये आप इसका ऑप्शन देख के आप इसको टिक करेंगे, कौन सा ऑप्शन सी करेंगे, four to five percent, okay. हमारा ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है फाइव, सोडियम लॉरेल सल्फेट जो एस एल एस आप पढ़ते हैं is used in shampoos because, तो ये सर्फेक्टेंट होता है, अनायनिक सर्फेक्टेंट में आता है ना सोडियम लॉरेल सल्फेट, इसके एच एल बी वैल्यू फोर्टी होती है, ओके। तो इसको शैम्पूज में यूज़ करते हैं, क्यों? ऑप्शन देखिए, it produce lather soft in nature, it has good aroma, it enhance hair growth या इट इज़ वेरी इकोनॉमिक। तो ये ऑप्शन ए हमारा राइट हो जाएगा, it produce lather soft in nature, okay. तो क्वेश्चन का हो, फाइव का हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है, क्वेश्चन है which of the following is representing Basedow's formula, ठीक है। तो बेस्टिडो फॉर्मूला को मतलब इसमें से कौन सा है, ये आपको ऑप्शंस दिए हुए हैं, तो इसमें ये ध्यान कर लेना। Basedow formula age in years plus three divided by thirty into adult dose होता है, चाइल्ड डोज कैलकुलेट करने के लिए फॉर्मूला है, तो ऑप्शन ए इसका याद अच्छे से याद कर लेना, ठीक है। Age in years plus three divided by thirty into adult dose, ये बेस्टिडो फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए सेवन, क्वेश्चन है साइक्लोस्पोरिन इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम, तो साइक्लोस्पोरिन जो है ये किससे ऑब्टेन्ड होता है ये हमें बताना है। तो साइक्लोस्पोरिन जो होता है ये ऑब्टेन होता है किससे, ये एक फंगस से ऑब्टेन होता है, ठीक है। ऑप्शन सी आपने राइट करना है इसका कि किससे ऑब्टेन होता है, फंगस से।
ये इम्यूनोसप्रेसेंट्स ड्रग्स जब आप पढ़ते हैं तो उसमें एक आता है कैल्सीन्यूरिन इनिबिटर। तो कैल्सीन्यूरिन इनिबिटर्स में आप पढ़ते हैं साइक्लोस्पोरिन पढ़ते हैं और एक टैक्रोलिमस पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये वही वही साइक्लोस्पोरिन है। तो किससे ऑब्टेन होती है? एक फंगस से ऑब्टेन होती है, ध्यान रखना, ऑप्शन सी हमारा राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए एट क्वेश्चन है, example of animal emulgents are. Option देखिए acacia pectin, gelatin casein, bentonite vegan, Tween Spence. तो इसके ऊपर मैंने छोटा सा वीडियो भी बनाया हुआ है, जो ये इमल्सिफाइंग एजेंट्स हैं ना, इसका क्लासिफिकेशन के ऊपर सिंपल उसी में से क्वेश्चन है, ठीक है। तो एनिमल जो इमल्जेंट्स होते हैं, एनिमल से जिनका सोर्स मतलब जो किसी एनिमल से ऑब्टेन होते हैं इमल्सिफाइंग एजेंट, उनमें कौन कौन से आते हैं? वूल फैट आता है एक तो, ठीक है, और इसमें एग योक आता है, ठीक है, और एक जिलेटिन आता है। तो आपके ऑप्शंस में जो जिलेटिन वाला है ये ऑप्शन बी है। जिलेटिन और केजीन जो है ये क्या हो जाएंगे? एनिमल इमल्जेंट्स हो जाएंगे। तो हमारा इसका ऑप्शन तो बी राइट हो जाएगा, ठीक है। और जो अकेशिया पैक्टिन जो है ये होते हैं emulsifying agents obtained from vegetable source, ठीक है। तो इसमें आते हैं जैसे अकेशिया आता है, ट्रगाकेंथ आता है, अगार आता है, पैक्टिन आता है, स्टार्च आता है, ये सब आते हैं। और जो बेंटोनाइट और वीगम जो है ये किस में आते हैं? ये इनऑर्गेनिक्स में आते हैं, ठीक है। ट्विंस और स्पेंस जो होते हैं ये सिंथेटिक में आ जाते हैं, सिंथेटिक इमल्सिफाइंग एजेंट्स में आ जाते हैं, ओके। तो हमारा ऑप्शन बी राइट हो गया। इसका मैंने छोटा सा वीडियो अपलोड किया हुआ है, आपको मैं आई बटन में ना उसका लिंक भी दे दूंगी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन है। क्वेश्चन है dash should not be applied on broken skin. तो ये लिनिमेंट्स और लोशन के ऊपर ना बहुत मतलब क्वेश्चन रिपीट होता ही रहता है। तो ब्रोकन स्किन पे देखिए याद रखना आपको लिनिमेंट्स को अप्लाई नहीं करते ब्रोकन स्किन पे, क्योंकि लिनिमेंट्स जो होते हैं ना इनको ना विद फ्रिक्शन अप्लाई करना होता है, ठीक है, with friction and rubbing, rub करके इनको अप्लाई करना होता है, इसलिए इनको ब्रोकन स्किन पे अप्लाई नहीं करते। बट जो लोशंस होते हैं उनका उनको ना ब्रोकन स्किन पे अप्लाई कर सकते हैं। तो इस टाइप का क्वेश्चन कई बार आता है, तो आपको इनका ना थोड़ा सा डिफरेंस ध्यान रखना है लिनिमेंट और लोशन का, ठीक है। मैं एक छोटा सा वीडियो भी अपलोड करूंगी इसके इसके ऊपर लोशंस और लिनिमेंट्स का, ठीक है। तो इसका हमारा हो जाएगा लिनिमेंट होते हैं, इनको ब्रोकन स्किन पे अप्लाई नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे क्या होते हैं ये एक्सेसिव इरिटेशन कोज करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number ten, propyl thiouracil is the drug which is used for. तो ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये एंटी थायराइड ड्रग जो है इसके ऊपर क्वेश्चन आता ही आता है, कई बार आता है। तो एंटी थायराइड ड्रग में आती है कार्बिमाजोल आती है, मैथिमाजोल आती है, प्रोपाइल थायोयूरासिल आती है, ठीक है। तो ये क्या होती है, एंटी थायराइड एक्शन होता है। सिंपल क्लासिफिकेशन में से क्वेश्चन है, तो क्लासिफिकेशन का भी वीडियो अपलोड किया हुआ है, तो आप वो देख सकते हैं, आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा, उसमें सारा pharmacology का क्लासिफिकेशन आपको एक ही जगह पे मिल जाता है। तो इसका आपका हो गया एंटी थायराइड हो गया ना। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन है, what is ideal range of body mass index. B M I जो है इसका आइडियल रेंज, ये बी एम आई वाला क्वेश्चन ई एस आई सी का जो लेटेस्ट एग्जाम हुआ था उसमें भी आया था बॉडी मास इंडेक्स का क्वेश्चन, तो इसका आइडियल रेंज पूछा है। देखिए इसमें जो बिलो 18.5 जो होते हैं, ठीक है, वो तो अंडरवेट होते हैं, ठीक है, और जो 18.5 से 24.5 तक होते हैं वो, वो होते हैं नॉर्मल या हेल्दी वेट के पर्सन्स जो होते हैं, ठीक है। तो नॉर्मल या हेल्दी वेट के लिए जो हमारा मतलब आइडियल रेंज इसकी होती है ये है 18.5 टू 25, आपका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखिए question number 12, question in the treatment of malaria to cut down human to mosquito transmission is known as. तो इसको क्या बोलते हैं, रेडिकल क्यूरेटिव बोलेंगे, गैमेटोसाइडल, प्रोफाइलैक्सिस या क्लिनिकल क्यूरेटिव। तो इसको बोलेंगे गैमेटोसाइडल बोलेंगे। ओके, तो इसका हमारा हो जाएगा ये गैमेटोसाइडल आंसर हो जाएगा। तो गैमेटोसाइडल जो होते हैं ये क्या करते हैं, कट डाउन ह्यूमन टू जो मॉस्कि ह्यूमन से मॉस्किटो में जो ट्रांसमिशन होता है उसको कट डाउन करेंगे। कैसे, क्योंकि ये क्या करते हैं, एलिमिनेशन कर देते हैं कि इसका मेल और फीमेल जो गैमेट्स होते हैं ना प्लाज्मोडिया के, जो मलेरिया का जो पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म होता है प्लाज्मोडियम फैल्सीपैरम, ये सारे प्लाज्मोडिया होते हैं ना, तो प्लाज्मोडिया जो है उनके जो मेल और फीमेल गैमेट्स होते हैं उनका एलिमिनेशन कर देते हैं, ठीक है। जो ब्लड में बनते हैं ना, पेशेंट्स के ब्लड में बनते हैं गैमेट्स, उनका एलिमिनेशन हो जाता है। तो उसकी वजह से जो ट्रांसमिशन होता है ह्यूमन से जो मॉस्किटो में जो ट्रांसमिशन होता है वो रुक जाता है, ठीक है। तो इसका आपका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा गैमेटोसाइडल। और इसके लिए ड्रग जो मोस्ट सुटेबल होती है मतलब गैमेटोसाइडल एक्शन के लिए वो प्राइमाक्वीन होती है, ठीक है, प्राइमाक्वीन जो एंटी मलेरियल ड्रग होती है हमारी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर है 13, क्वेश्चन है what is the category of drug nefopam. Nefopam की कैटेगरी क्या ऑप्शन देखिए, anti allergic, anti pyretic, antiseptic या एनाल्जेसिक। तो देखिए जब आप एनसेड्स का क्लासिफिकेशन जब आप पढ़ते हैं तो पूरा क्लासिफिकेशन तो आपको मैं अभी नहीं बताने वाली क्योंकि बहुत टाइम लग जाएगा, मैंने वीडियो अपलोड किया हुआ वो आप देख ही लेंगे। तो उसमें एक कैटेगरी आती है एनाल्जेसिक एंटीपायरेटिक विद लिट मतलब poor with poor anti inflammatory actions, ठीक है। तो उसमें जो ड्रग्स आती हैं उसमें आती है निफोपैम, उसमें एक तो ये पैरासीटामोल आती है हमारी, ठीक है, पैरामिनोफिनोल डेरिवेटिव जो पैरासीटामोल होती है इसको आप एसिट एसिटामिनोफेन भी बोलते हैं। एक उसमें पायराजोलोन डेरिवेटिव आते हैं जिसमें हमारा मिटामिजोल, प्रोपिफिनाजोन आता है, और उसमें एक जो आता है उसमें आता है बेंजोक्साजोसिन डेरिवेटिव, बेंजोक्साजोसिन डेरिवेटिव, उसमें आता है निफोपैम आता है, ठीक है।
तो निफोपैम जो है ये नॉन नारकोटिक एनाल्जेसिक होती है, तो आपका ये हो जाएगा ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, एनाल्जेसिक, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 14 है, क्वेश्चन है prazosin is highly selective dash blocker drug. तो प्राजोसिन क्या है आपको ये बताना है। बोथ अल्फा एंड बीटा मतलब blocker, both alpha and beta blocker है, बीटा ब्लॉकर है, अल्फा वन या बीटा टू, कौन सा ब्लॉकर है? तो मैंने आपको बताया हुआ है प्राजोसिन, डोक्साजोसिन, टीराजोसिन, टैम्सुलोसिन, ये सब अल्फा वन सेलेक्टिव ब्लॉकर्स में आते हैं। जोसिन वाली ड्रग्स जो होती है ये किस में आती है? सेलेक्टिव अल्फा वन ब्लॉकर्स में आती है। तो आपका ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, सेलेक्टिव अल्फा वन ब्लॉकर होती है ये, ठीक है। और अल्फा टू ब्लॉकर में कौन सी ड्रग आती है ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे अब। ओके, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 15 है, which one of the following is high potency long duration local anaesthetic. Simple classification में से क्वेश्चन है, उसमें हम पढ़ते हैं लो पोटेंसी और शॉर्ट ड्यूरेशन वाले आते हैं, फिर आते हैं इंटरमीडिएट पोटेंसी एंड ड्यूरेशन, फिर आते हैं high potency and long duration, ठीक है। तो जो लो पोटेंसी और शॉर्ट ड्यूरेशन में जैसे आता है, इसमें ऑप्शंस जो है इसमें है कौन सा, क्लोरप्रोकेन जो है, ठीक है। क्लोरप्रोकेन जो है वो लो पोटेंसी और शॉर्ट ड्यूरेशन में आता है। इंटरमीडिएट पोटेंसी एंड ड्यूरेशन में हमारा लिडोकेन आता है, और जो high potency and long duration जिसकी होती है वो टेट्राकेन आ जाएगा। इसमें टेट्राकेन, बुपिवाकेन, रोपिवाकेन, डाइब्यूकेन, ये सब ड्रग्स आती है किसमें, हाई पोटेंसी और लॉन्ग ड्यूरेशन में। ओके, तो आपका इसमें ऑप्शंस जो है टेट्राकेन राइट हो जाना था। ओके, तो ये क्लासिफिकेशन में से क्वेश्चन है, मैं आपको कहती हूँ क्लासिफिकेशन तो है इंपॉर्टेंट होती ही है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए, which one of the following is naturally obtained alkaloid act as muscarinic receptor antagonist. तो कौन सा है जो मस्करेनिक रिसेप्टर एंटागनिस्ट है, आपको ये बताना है। तो इसके ऑप्शन देखिए, वैसिसिन, क्विनिन, एट्रोपिन या पिपरिन, ठीक है। तो वैसिसिन जो है इसमें ये तो वसका में प्रेजेंट होता है, जो होता है ना अधतोड़ा वसिका, जिसका सोर्स होता है अकैंथेसी फैमिली होती है। इसमें वसका में जो क्विनाजोलिन अल्कलॉइड्स में आप पढ़ते हैं ना वसका, जिस इसके अंदर होता है वैसिसिन प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो ये तो नहीं होगा इसका आंसर, ये वैसिसिन जो होता है ये एक्सपेक्टोरेंट होता है। नेक्स्ट क्विनिन जो है ये एंटी मलेरियल होती है, सिनकोना से ऑब्टेन होती है, आपको पता ही है, सिनकोना कैलिसाया, ऑफिसिनालिस, लेडगेरियन, सक्सीरुब्रा, ये सब सोर्स होते हैं। और रूबियसी फैमिली होती है, इसमें क्विनिन, क्विनिडिन ये सब आपको पता ही है, ठीक है। ये एंटी मलेरियल होता है, drug of choice for cerebral malaria quinine होती है। क्विनिडीन जो है वो एंटी अरिथमिक होता है, ठीक है। तो एट्रोपिन देखिए, तो एट्रोपिन सही है, ठीक है, ये ट्रोपिन अल्कलॉइड्स में आता है। तो ये क्या होता है, मस्करानिक रिसेप्टर एंटागनिस्ट होता है। तो आपका इसका कौन सा राइट होना था, ऑप्शन सी एट्रोपिन राइट होना था। और एक लास्ट ऑप्शन पिपरीन जो है, ये ब्लैक पीपर जो होता है ना उसके अंदर प्रेजेंट होता है पिपरीन, तो आपका ऑप्शन सी राइट होना था इसका। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए, question number 17, noscapine is the drug of which of the following category. Simple classification में से क्वेश्चन है। नोस्कैपिन जो किस में से आती है, नोस्कैपिन आती है एंटीटसिव ड्रग्स में आती है। एंटीटसिव ड्रग्स जब आप पढ़ती है जो कौन सी होती है, कफ सेंटर सप्रेसेंट ड्रग्स भी, कफ सेंटर को सप्रेस करती है ना, तो कफ सेंटर सप्रेसेंट ड्रग्स भी बोलते हैं इनको। तो इसमें एक तो ओपियोइड्स आते हैं, ओपियोइड्स में कोडीन, फोलकोडीन आता है। एक इसमें नॉन ओपियोइड्स आते हैं, नॉन ओपियोइड्स में आता है नोस्कैपिन आता है, डेक्स्ट्रोमिथोर्फन आता है, क्लोफिडियानोल, ये तीन ड्रग आते हैं किसमें, नॉन ओपियोइड्स में। एक एंटीहिस्टामिनिक्स को भी यूज करता है एज एंटीटसिव्स, तो उसमें आती है क्लोरफिनाइरामिन, डाइफिनहाइड्रामिन और प्रोमिथाजिन, ये तीन ड्रग आती है। तो ये क्लासिफिकेशन में से है, तो आपको थोड़ा सा याद रखना है। तो एंटीटसिव हमारा आंसर हो गया। Next I acyclovir is an example of, option देखिए एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल, एंटी हेलमिंथिक या एंटी कैंसर। तो एसिक्लोविर तो सभी को पता ही है, एंटीवायरल सिंपल क्वेश्चन है, तो एंटीवायरल ड्रग में आती है एसिक्लोविर। ओके, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टू नाइनटीन है, क्वेश्चन है which of the following drug is associated with the reaction of extreme photosensitivity. तो एक्सट्रीम फोटोसेंसिटिविटी के लिए ऑप्शन देखिए डिजिटैलिस, नायासिन, टेट्रासाइक्लिन या फ्लोरोक्विनोलोन्स। ठीक है, तो इसका मेरे हिसाब से ये फ्लोरो, ये टेट्रासाइक्लिन इसका हो जाएगा आंसर। ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा, बाकी आप इसको कंफर्म करना। ठीक है, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, क्वेश्चन है in NSAIDs N S stands for, option देखिए non sedative, non steroidal, non synthetic या नॉन सिस्टमेटिक। तो हम, हम मैं आपको हमेशा बताती हूँ एन, एन एस की, एनसेड्स की फुल फॉर्म, तो non steroidal anti inflammatory drugs. ठीक है, ये होते हैं एनसेड्स, तो नॉन स्टीरोइडल होता है। ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा नॉन स्टीरोइडल। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 21, क्वेश्चन है one of the example of purine antagonist. तो ये भी सिंपल क्लासिफिकेशन, इस तो आप देख लीजिए इस पेपर में क्लासिफिकेशन में से कितने क्वेश्चंस आए हैं। तो प्यूरिन एंटागनिस्ट में सिक्स मरकैप्टोप्यूरिन आता है, सिक्स थायोगुआनिन आता है, एजाथायोप्रिन आता है, फ्लूडाराबिन आता है। किसमें आते हैं, प्यूरिन एंटागनिस्ट में। और पिरिमिडिन एंटागनिस्ट जो होते हैं उनमें कौन कौन से आते हैं, एक तो आता है फाइव फ्लोरो यूरासिल जो हमारे ऑप्शन डी में दिया हुआ है, एक होता है साइटाराबिन जिसको साइटोसिन अराबिनोसाइड भी बोलते हैं, तो ये पिरिमिडिन एंटागनिस्ट में आता है। और एक होता है फोलेट एंटागनिस्ट जो किसमें आता है, मिथोट्रिक्सेट आता है जिसमें, तो ये एंटी मेटाबोलाइट होता है जो एंटी कैंसर ड्रग की क्लासिफिकेशन में एक कैटेगरी आती है एंटी मेटाबोलाइट की, तो उसमें ये तीनों टाइप की ड्रग्स आती हैं। ओके, तो हमारे ऑप्शंस में देखिए प्यूरिन एंटागनिस्ट में सिक्स मरकैप्टोप्यूरिन, सिक्स ये ऑप्शन ए ही हो गया, सिक्स थायोग्वानिन। ठीक है, साइक्लोफॉस्फेमाइड अल्काइलेटिंग एजेंट्स में आता है, विनक्रिस्टिन, विनब्लास्टिन विनका से ऑब्टेन होते हैं, और फाइव फ्लोरोयूरासिल ये मैंने आपको बता दिया पिरिमिडीन एंटागनिस्ट में आता है ना, तो आपका ऑप्शन ए हो जाएगा सिक्स थायोग्वानिन।
Question number twenty two, question है which of the following hormone is not synthesized by pancreas. तो देखिए गैस्ट्रिन, ग्लूकागोन, इंसुलिन तो हो जाएंगे, लेकिन थायरोक्सिन सिंथेसाइज नहीं होता पेनक्रियाज से, है ना, तो ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखिए, example of triple antigen vaccine. तो ट्रिपल एंटीजन वैक्सीन में ऑप्शन देखिए polio vaccine, oral anti rabies vaccine, hepatitis A vaccine या डीपीटी। तो ये डीपीटी हो जाएगी ना, डिप्थीरिया, पार्टुसिस और टिटेनस जो है ट्रिपल एंटीजन वैक्सीन है, तो ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देखिए, क्वेश्चन है aphakia is a disorder of. तो जो ये एफेकिया है ये किसका डिसऑर्डर है ये आपको बताना है। तो ये होता है ईयर, नोज, थ्रोट या आई। तो ये आई का डिसऑर्डर होता है एफेकिया, ओके। तो ये तो आपको ध्यान रखना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, आई आंसर हो जाएगा, ऑप्शन इसमें डी राइट होना है। Question number twenty five, tetanus is related to. Option देखिए स्केलेटल मसल्स फाइबर, तो बिल्कुल सही है, रिलेटेड होती है, क्योंकि इसमें क्या होता है टिटेनस जो स्केलेटल मसल्स होती है इनका प्रोलॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन हो जाता है। टिटेनस जो है इसको लोक जो लोक जो डिजीज़ भी बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें लॉकिंग ऑफ जोज भी होता है, ठीक है। तो इस ये फूड हैबिट्स, तो इसका देखना क्या होगा, मैं मतलब इसमें अच्छे से श्योर नहीं हूँ, वन टू थ्री होगा, ठीक है। आप लोग मुझे इसका कमेंट करके बताना क्या अप्रोप्रिएट आंसर होना चाहिए इसका ट्वेंटी फाइव का। नेक्स्ट देखिए question number twenty six, which of the following is the virus of swine flu. तो स्वाइन फ्लू का है H one N one, okay. तो ये ऑप्शन सी हो जाएगा, एच वन एन वन हमारा राइट हो जाएगा। ये एक टाइप का इन्फ्लुएंजा वायरस होता है। Question number twenty seven, Yersinia pestis bacterial bacterial of. तो ये कौन सी डिजीज़ का पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, प्लेग का पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म होता है यर्सिनिया पेस्टिस, ठीक है। तो कोलेरिया का विब्रियो कोलेरा होता है, टाइफॉइड का साल्मोनेला टाइफाई होता है और लेप्रोसी का माइकोबैक्टीरियम लेप्री होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, as per drug and cosmetic act nineteen forty eight which of the following category is related to term filthy and putrid. तो ये किसके लिए, अडल्ट्रेटेड ड्रग के लिए यूज़ करते हैं ना, तो ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा, ओके। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, which of the following schedule of drug and cosmetic act is related to good manufacturing practice. तो जीएमपी के लिए जो कौन सा शेड्यूल होता है डीएनसी एक्ट में, तो आपको पता ही है, सिंपल बिल्कुल ईजी क्वेश्चन है, शेड्यूल एम होता है जीएमपी के लिए, ओके। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी है, in India a person to be appointed as drug inspector should have educational qualification and minimum eighteen month experience in the manufacture of schedule. तो ये आप पढ़ते ही हैं, शेड्यूल सी सब्सटेंसेस है ना। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, which of the following schedule is related to standards for ophthalmic preparations के लिए। तो मैंने आपको एफ एफ ओ से याद करना बता रखा है ऑप्थेल्मिक्स के लिए, तो आपका ऑप्शन बी हो जाएगा शेड्यूल एफ एफ। तो शेड्यूल्स के ऊपर भी वीडियो अपलोड किया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा तो आई बटन में लिंक मिल जाएगा, शेड्यूल्स के वीडियो आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which of the following year narcotic drug and psychotropic substance act was enacted in India. तो एनडीपीएस एक्ट का आपको पता ही है 1985 हम पढ़ते हैं ना, तो इसका ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 33 है, there are strict guidelines for acquisition and selling of alprazolam because it comes under, तो ये आती है शेड्यूल 4 में, तो आपको ध्यान रखना है इसका शेड्यूल 4, आपका ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 34 क्वेश्चन है, absorption of oral iron medication is lowered if taken along with. देखिए जो ओरल आयरन लेते हैं तो उसको ना एसिडिक एनवायरनमेंट की रिक्वायरमेंट होती है एब्जॉर्प्शन के लिए, ठीक है। तो अगर हम कोई एंटासिड देते हैं जो एसिडिटी को मतलब कम करते हैं तो उससे क्या होता है, एब्जॉर्प्शन कम हो जाएगा। तो ऑप्शन देखिए इसके अकॉर्डिंग रैबीप्राजोल जो पीपीआई है, प्रोटॉन पंप इनहिबिटर जो है, ठीक है, तो ये क्या, ये क्या करते हैं, ये यूज़ करते हैं ना इसमें, तो, तो ये क्या करेंगे, ये क्या कर देंगे, जो आयरन का जो एब्जॉर्प्शन होता है उसको ये कम कर देंगे। तो आपको ध्यान रखना है, इसका आंसर हो जाएगा प्रोटॉन पंप इनहिबिटर होता है, ये रैबीप्राजोल हो जाएगा, ठीक है। तो इसको गैस्ट्रिक अल्सर में यूज़ करते हैं, आपको पता ही है इसका। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 35, कैटेगरी ऑफ इट्राकोनाजोल। तो ये इट्राकोनाजोल एक अजोल है, एक टाइप की ट्राइअजोल्स में आती है। जब आप एंटीफंगल ड्रग का क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं उसमें पढ़ते हैं एजोल्स, एजोल्स में आती है इमिडाजोल्स आती है, ट्राइअजोल्स आती है। ट्रायाजोल्स में मैं आपको बताती हूँ, आईवीएफ से आपको याद करना है इट्राकोनाजोल, वोरिकोनाजोल, फ्लूकोनाजोल। तो ये वही इट्राकोनाजोल है जो ट्रायाजोल्स के अजोल्स के ट्रायाजोल्स में आती है। तो ये क्या होती है, एंटी फंगल ड्रग होती है। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, इससे ईजी तो कुछ हो ही नहीं सकता। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 36 है, which of the following chemicals are useful in manufacturing of skin and cosmetic preparations. Options है hydroquinone, kojic acid, ascorbic acid. तो हमारा ऑप्शन ऑल हो जाएगा 1। अच्छा इसका क्या हो जाएगा, only 1 and 2, only 1 and 3, only 2 and 3 या ऑल 1 2 एंड 3। तो ऑप्शन डी हो जाएगा ऑल 1 2 एंड 3 तीनों यूज करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 37 क्वेश्चन है antiperspirants are prepared for which of the following part of human body. तो ये स्वेट ग्लैंड हो जाएगा, आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 38 है most important toxicity of acyclovir. Acyclovir जो अभी हमने देखा था एंटी वायरल ड्रग होती है, इसकी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉक्सिटी पता है क्या होती है, ये क्या करा देती है, डिक्रीज करा देती है किसको, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट जो होता है उसको कम करा देती है। तो ऑप्शन बी होगा, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 39 है, which of the following drug when given along with contraceptive steroids fails the action of contraception and lady conceive. तो ये होती है रिफाम्पिसिन होती है, ठीक है। ये एंजाइम इंड्यूसर होती है, तो ये क्या करा देती है, इनका मतलब मेटाबॉलिज्म करा देगी, इसकी वजह से ये सब होता है। तो ये रिफाम्पिसिन है, आपका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट ड्रग इंटरेक्शन होती है ये, तो आपका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा रिफाम्पिसिन।
नेक्स्ट है on which of the following day pharmacy act came into existence. Option है fourth July 1948, fourth May 1948, fourth March या फोर्थ अप्रैल 1948। तो आप एक क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देना, अदरवाइज इसको जब हम इसके नेक्स्ट फोर्टी क्वेश्चंस लेके आएंगे तो मैं उस, उसमें आपको बता दूंगी, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर इसमें किसी क्वेश्चन में डाउट है आपको, मैंने आपको किसी का, अ, रॉन्ग आंसर बताया है, तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि क्वेश्चन में मिस्टेक हो जाती है, तो इसलिए मुझे कमेंट करके बताना, मैं आपको उसको क्लियर करने की कोशिश करूँगी, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो अच्छी लगी है तो उसे लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.